हाई फ्रेंड्स, बेस्ट बिजनस, एन्बी चैनल पर आप सभी का सोगत है आज के वीडियो में हम आपको बताएगी कि आप बॉयलर चूदे बनाने के लिए बॉयलर एक्स को यानि बॉयलर अंडो को कहा से खरीश सकते हो जी हाँ दोस्तो इसके पहले भी मैं बहुत सारी वीडियो में बता चूदा हूँ कि आपको बॉयलर एक्स कहा से मिलेगा बट फिर भी भहुत सारा कमेंट आ रहा था करके आज यह वीडियो स्पेशली बना रहा हो दोस्तो कि आप बॉयलर अंडे कहा से करीश सकते हो सबसे पहले तो एक बात क्लियर कर दो दोस्तो जो बादार में जी हाँ बादार में मार्केट में राशन की दुकान पे जो सपेद वाले अंडे बिक्री के लिए होते हैं जो चार रूपे पाच रूपे में मिलता है वो boiler eggs नहीं होता जिया दोस्तों वो अंडो के लिए special layer मुर्गी पाली जाती है वो layer का अंडा होता है इसलिए उसमें से boiler चूदा निकलना है उसमें से कोई भी चूदा नहीं निकलता जिया दोस्तों वो अंडो में से चूदे incubator के अंदर नहीं निकलते हैं क्योंकि वो सब unfer breeder का जाता है जिया दोस्तों और दोस्तों boiler जो अंडा होता है जिया boiler eggs market में विक्री के लिए अवेलेबल नहीं होता है जिया दोस्तों बादार में boiler अंडा विक्री के लिए नहीं आता है यह boiler अंडे शिरिप बड़ी बड़ी hatchery हो के पास होते है या फिर private breeder के पास होते है जिया दोस्तो जो बड़ी बड़ी hatchery होती है उनके पास खुद का breeding farm होता है वहाँ से खुद के अंड़े निकलती है और उससे चूदा बनाती है कोई private breeder farm भी होते है वो hatchery को अंड़े supply करते है जिया दोस्तो वो स्रीप अंड़ा निकलता है और hatchery में जाता है वो market में आता ही नहीं है अब मैं आपको बता दू दोस्तों कि आप boiler X कहां से खरीद सकते हैं लेकिन boiler X खरीदने के लिए सबसे महत्वपुर्णा बात होती है दोस्तों आपकी quantity जी हाँ आपको कितनी ज्यादा संक्या में अंड़े चाहिए अगर आपका quantity पाच अजार दौस अजार बीस अ ना मिल जाता है या फिर जो चिक्स प्रोवाइट करने वाले एजन्ड होते है पोल्ट्री शॉप होती है वहाँ भी आप boiler X की डिमांड कर सकते हो वो भी आपका बड़ी हैच्री के साथ breeder firm के साथ agreement करके थोड़ा बहुत commission manage करके आपको अंड़े उपलप्त करा देंगे ले आपको इतने आसानी से boiler X मारकेट में नहीं मिलेगा हैच्री वाले भी आपकी quantity कम होने के कारण ज्यादा आपके deal पर धैन नहीं देगे अगर आपका 100-200 का quantity है तो अगर boiler अंड़ा आपको बहुत ही जरूर है तो आप एक चीच कर सकते हो आप खुद breeder मुर्गिया पाल सकत हो जिहा दोस्तो ब्रीडर मुर्गी पाल कर आप खुद के 100-200 अंड़े जमा करकर हैच पे डाल कर चूदा बना सकते हो अगर आपका quantity बहुत ही कम है तो मैं तो बोलूगा सिधा सिधा आप मारकेट से रेडी चूदा लीजे boiler और उससे अपना business चलाईए अगर कम quantity में अंड चला सकते हो उसमें आपको ज्यादा profit मिलेगा जिया दोस्तो कम तादाद में कम quantity में ज्यादा profit नहीं आएगा ज्यादा तादा ज्यादा quantity में ही profit आएगा तभी आपको अंडों में से चूदा निकालने को पूरेगा या फिर अगर आपको कम तादाद में business करना है तो आप boiler का नहीं कर सकते जिया दोस्तों मैं साफ साफ आपको बता दू अगर आप सोच रहे हो कि मैं कम तादाद में खुद का चूदा बना के बॉयलर फार्मिंग करता हूँ तो यह पॉसिबल नहीं है यह आपको बड़ी तादाद में बड़ी कॉंटीडी में ही करना होगा हाँ आप आपको छोटी तादाद में घर का चूदा घर का फेड और खुद का फार्म करना है तो आप बॉयलर मुर्गी छोड़के बाकी सभी वेराइटी में कर सकते हो क्योंकि उसका अंडा वगेरा इजीली मैनेज होता है अगर आपको और भी कोई दिक्कत है आपका कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो हम आपके कमेंट का जाब देनी की कोशिश करेंगे जी आ दोस्तों कोशिश ही लिए क्योंकि लाखों कमेंट होता है सभी कमेंट को पढ़के उसका रिपलाइ देना मुश्किल होता है इसलिए हम कोशिश जरूर करेंगे साथ ही दोस्तों अग तुमने जरुत मन दोस्तों में शेयर कीजेगा आप सभी मित्रों का वीडियो को अंतक देखने के लिए धन्यवाद